हेलो दोस्तों दोस्तों पिछले वाले वीडियो में हम आपको बता दिए थे प्राइमरी बीपीएससी का जो एग्जाम हुआ था बीपीएससी टीआरई 2.0, उसमें क्वेश्चन के लेवल को देखिएगा तो काफ़ी आसान था और साइंस से लगभग लगभग क्या मतलब 24 क्वेश्चन आए थे, जिसमें 8 थे ईवीएस से, इंवायरमेंटल साइंस से, और 16 क्वेश्चन थे डायरेक्ट साइंस से। तो दोनों को मिला के आप साइंस से बोलिए, क्योंकि साइंस का जो वो वाला पार्ट है ना, जैसे जल हो गया, पॉल्यूशन हो गया, जंगल हो गया, ये सब इंवायरमेंटल साइंस में आ जाएगा और यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो ये पूरा मोटा मोटी साइंस से आपका 25 क्वेश्चन आया है, ठीक है। एक एक क्वेश्चन आपको बता चुके हैं। आठ इंवायरमेंटल साइंस का है, वो भी लगभग साइंस से का है, ठीक है, पॉल्यूशन से रिलेटेड है, वाटर से रिलेटेड है, तो वो भी आपको करा देंगे। तो 25 क्वेश्चन अगर आपको करना है तो पूरा जो लेवल आप देखिएगा, आप खुद से भी देख सकते हैं, हम आपको बता भी चुके हैं, पूरा का पूरा आपका एट तक का क्वेश्चन पूछा गया है। तो सेवन और एट NCERT आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब उसको बीपीएससी को भी समझ में आ गया है, जब टीआरई वन जो हुआ था काफ़ी टॉप पेपर हुआ था, हम लोग भी दिए थे और 72 मार्क्स लाने में हमको भी बहुत मतलब संघर्ष करना पड़ा था, ठीक है। तो काफ़ी टफ क्वेश्चन था टीआरई वन का। तो उनको समझ में आ गया कि सबसे अधिक मेहनत तो टीआरई वन में पड़ जा रहा है, इसलिए इस बार का क्वेश्चन देखिएगा, पांचवा तक का टीचर बनना है तो आठवां तक का सिलेबस दिया है, और नाइन टेंथ में टीचर बनना है तो नाइन टेंथ का ही सिलेबस दिया है, इंटर का तो दिया नहीं है। और इंटर का टीचर बनना है तो इंटर का दिया है, भले उसका लेवल जिस तरह भी रखें, है कि नहीं। लेकिन पाँचवा में क्या है, पाँचवा तक का टीचर बनने के लिए ये बहुत हायर टीआरई वन में देती थी, बहुत भारी भारी, सबसे पेपर भारी प्राइमरी वाला हो गया था। लेकिन इस बार जो है एट तक का ही सिलेबस रखा है, ठीक है। तो एट तक तो पूरा करना ही है, और सेफ चाहते हैं और बेस्ट करना चाहते हैं तो टेन तक आप अच्छा से कर लीजिए, ठीक है। तो हम यहाँ पे टारगेट रखेंगे 25 क्वेश्चन में आपको मैक्सिमम 22-23 आराम से आ जाए। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, NCERT का जो एट क्लास है उस सारे क्वेश्चन को हम लोग कर लेते हैं। तो इस सीरीज में आपको एट क्लास क्लास एट में जितना भी केमिस्ट्री का क्वेश्चन है वो एमसीक्यू के फॉर्म में यहाँ पे हम आपको करा देते हैं, फिर आपको फिजिक्स का, फिर आपको बायोलॉजी का करा देंगे, ठीक है। केमिस्ट्री का चार पांच चैप्टर है उसको पहले कंप्लीट कर लेते हैं। तो पहला जो चैप्टर है दोस्तों वह है संश्लेषित रेशा और प्लास्टिक, ठीक है। ये क्लास सेवन में भी है, सिक्स में भी है, तो क्लास एट वाला हम लोग पूरा कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सिंथेटिक फाइबर कौन सा है? सिंथेटिक फाइबर चुनना है। तो कपास जो है वो भी प्राकृतिक है, ऊन प्राकृतिक है, जूट भी प्राकृतिक है, तो कौन हो जाएगा? नायलॉन। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा रियोन का स्रोत है? रियोन का स्रोत कौन है भाई? तो रियोन का जो स्रोत है आप देखे होंगे NCERT में लिखा भी है, लकड़ी का गुद्दा होता है, लकड़ी के गुद्दा से ही बनता है, कौन बनता है? रियोन बनता है। अगला है पॉलीकॉट मिश्रण किससे होता है? देखिए पॉलीकॉट, पॉली से हो जाएगा पॉलिस्टर और कॉट से हो जाएगा कॉटन, मतलब कपास। तो पॉलिस्टर और कपास का मिश्रण से क्या बनता है? पॉलीकॉट बनता है, ठीक है।
अगला है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कौन सा है? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक अगर हम बात करेंगे तो थर्मोसेट थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का दो एग्जांपल एनसीईआरटी में दिया है जिसको याद रखना, एक है मेलामिन और एक है बेकलाइट। तो चार का पहला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं दोस्तों एनसीईआरटी को पढ़ना सिक्स टू एट एकदम पूरा लाइन बाय लाइन हम एनसीईआरटी बना दिए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से अगर आप एनसीईआरटी पढ़ लेते हैं तो एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा, ठीक है। तो पूरा मतलब बहुत कम समय में आपका हो जाएगा। तो सिक्स टू एट आप उसको पढ़ लीजिए, उसका पीडीएफ भी है, पीडीएफ मांगेगा तो पीडीएफ भी मिल जाएगा आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, आराम से पढ़िए और पूरा एनसीईआरटी को कवर कर लीजिए ताकि आपको कहीं से भी मिस्टेक नहीं हो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कीजिएगा तो और मजा आएगा कब, जब एनसीईआरटी को पढ़ लीजिएगा तब, ठीक है। क्योंकि आप जान रहे हैं जी एनसीईआरटी मतलब अब रटने वाला ज़माना है नहीं, और बीपीएससी का यही टारगेट रहता है। बीपीएससी जो सिविल सर्विसेज था उसमें भी देखिए बदलाव आ गया, अब रटने वाला प्रवृत्ति अब वो नहीं चाहता है, चाहता है बच्चा समझे और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन उसको दिया जा रहा है ताकि बच्चा का थिंकिंग एनालिसिस क्या है, किस तरह से सोच पाता है, ठीक है, किस तरह अप्लाई कर पाता है, वो सब चीज़ अब चेक हो रहा है। ये नहीं जो रट के आए और डायरेक्ट लिख दिए, ठीक है। क्वेश्चन में देखिएगा बहुत बदलाव आ रहा है। तो अगला क्वेश्चन है, दिखने में रेशम के जैसा कौन होता है? तो रेशम के जैसा कौन होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, सब एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है। रेशम के जैसे कौन दिखता है? रियोन दिखता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, खाना पकाने के बर्तनों के हैंडल तैयार करने के लिए सबसे उपयुक्त सामग्री कौन सा है? तो देखिए खाना पकाने वाला जो हैंडल होता है उसमें हम लोग इस्तेमाल करते हैं, किसका इस्तेमाल करते हैं? बेकलाइट का, ठीक है। तो सिक्स का कौन आंसर हो जाएगा? बेकलाइट। इसका बेकलाइट का जो क्या बोलते हैं, जो बोर्ड वोर्ड होता है, इलेक्ट्रिसिटी वाला बोर्ड होता है, वो भी बनाया जाता है, ठीक है। तो ये सब हम पढ़ा चुके हैं, उसको देख लीजिएगा तो और क्लियर हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए कोई भी कोचिंग कीजिएगा याद रखिएगा एनसीईआरटी पैटर्न वाला ही पढ़िएगा, ऐसा कोचिंग जो एनसीईआरटी करा रहा है, ठीक है। अभी समय नहीं है इसीलिए, नहीं तो हम तो बोलते हैं एनसीईआरटी पूरा लाइन बाय लाइन पढ़िए, ठीक है, लेकिन समय नहीं है तो वो ही कोचिंग को पकड़िएगा, उसी कोचिंग उसी इंस्टीट्यूट में पढ़िएगा जिसमें एनसीईआरटी कराया जा रहा है, ठीक है। और एनसीईआरटी खुद से भी थोड़ा पढ़ने की कोशिश कीजिए, लेकिन समय नहीं है तो आप क्वेश्चन कीजिए और उसका एक्सप्लेनेशन देखिए, ठीक है, ये सब फायदा करेगा, ठीक है। बाकी इधर उधर पढ़िएगा तो फंस जाएगा आप। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा प्लास्टिक का समान गुण नहीं है? देखिए प्लास्टिक क्या होता है भाई, ये अपघटित नहीं होता है, मतलब इसका डिकम्पोजिशन होता नहीं है, ठीक है। तो ये क्या होता है, वजन में हल्का होता है, सही बात है। टिकाऊ होता है, टिकाऊ होगा ही, जल्दी टूटेगा नहीं। बिजली का अच्छा संवाहक होता है, बिजली का संवाहक नहीं होता है, ठीक है। अप्रतिक्रियाशील होता है, मतलब नॉन रिएक्टिव होता है, सही बात है, रिएक्शन किसी से करेगा नहीं, डिकम्पोज होगा नहीं। लेकिन यह बिजली का क्या होता है, संवाहक नहीं होता है, कुचालक होता है। तो चौथा ऑप्शन आपको सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे चुनना था कौन सा प्लास्टिक का गुण नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा कॉलम ए में आइटमों के लिए कॉलम बी में सही है, मिलान करना है, ठीक है। तो देखिए नायलॉन जो होता है, नायलॉन बेकलाइट आपको बता दिए हैं, प्लास्टिक दो तरह का होता है, तो बेकलाइट जो है वो थर्मोसेटिंग वाला होता है, ठीक है। और पीवीसी क्या है, पीवीसी आपका हो जाएगा, पीवीसी और पॉलीथीन जो होता है थर्मोप्लास्टिक होता है, और नायलॉन जो है वो क्या है, फाइबर है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह सेकेंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समूह में सभी सिंथेटिक पदार्थ शामिल है? सिंथेटिक मतलब मानव निर्मित कौन कौन है? तो देखिए नायलॉन भी, टेरिलीन और ऊन, यहाँ पे क्या है, ऊन मानव निर्मित होता नहीं है, ठीक है। रेशम भी क्या है, मानव निर्मित होता नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कपास भी मानव निर्मित नहीं है, तो ये सब छट जाएगा, कौन बच जाएगा, ये पीवीसी, पॉलीथीन या बैकलाइट क्या होता है, मानव निर्मित होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, वह सामग्री जो आमतौर पर रसोई के कंटेनर बनाने के लिए उपयोग की जाती है। तो तो रसोई का जो कंटेनर होता है दोस्तों, उसको बनाने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, पीईटी का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अगला है, भारत में रियोन का पहला कारखाना कहाँ और कब स्थापित किया गया था? तो भारत में रियोन का जो कारखाना है वो कहाँ लगाया गया था, केरल में लगाया गया था, ठीक है। और केरल में कब लगाया था, 1946, डेट याद नहीं करना, बस आपको ध्यान रखना कहाँ पे लगाया गया था। अगला क्वेश्चन है, रासायनिक क्रियाओं द्वारा बने रेशों को क्या कहा जाता है? तो रासायनिक क्रियाओं द्वारा जो रेशा बनता है उसको प्राकृतिक नहीं बोलेंगे, उसको क्या बोलेंगे, संश्लेषित रेशा बोलेंगे। अगला है, सूती वस्त्र के जलने पर किस के जलने जैसा गंध आती है? देखिए सूती वस्त्र को अगर आप जलाइएगा तो किस तरह का गंध आएगा, ठीक है, प्लास्टिक के जैसे तो आएगा नहीं, क्या कि ये तो क्या है, सूती कपड़ा क्या है आपका प्राकृतिक हो गया, किसके तरह आएगा, कागज की तरह आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, रेयोन के रेशे किसके रासायनिक क्रियाओं द्वारा प्राप्त किए जाते हैं? तो रेयोन जो बनाया जाता है वो किससे बनाया जाता है, ठीक है, सेलुलोज से बनाया जाता है। अगला है, निम्न में से किसे नकली रेशम कहा जाता है? तो नकली रेशम किसको कहा जाता है, रेयोन से, क्योंकि ये रेशम जैसा होता है, ठीक है। और रेयोन जो होता है ये अर्ध मानव निर्मित होता है, आधा ये प्राकृतिक होता है और आधा ये क्या होता है, नेचुरल होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा धातु नहीं है? कौन सा धातु नहीं है? तांबा धातु है, लोहा धातु, अल्युमिनियम धातु है, सल्फर धातु नहीं है। अगला क्वेश्चन है, वह पदार्थ जो हथौड़ों से पीटने पर चपटा हो जाएगा, तो कौन सा धातु चपटा हो जाएगा? इसमें धातु कौन है, जिंक, ठीक है। अगला है, बूझो ने सीखा है कि हथौड़ों से पीटने पर अधातु सामान्यतः टुकड़ों में टूट जाती है, ठीक है। अधातु जो होते हैं हथौड़े से पीटने पर टूट जाते हैं टुकड़ों में, जबकि धातु क्या होता है, वो नमरता है। निम्नलिखित में से कौन एक अधातु है? तो लोहे के कील तो होगा नहीं, अल्युमिनियम होगा नहीं, तांबे होगा नहीं, कौन होगा, कोयले का टुकड़ा, ये क्या हो जाएगा, अधातु हो जाएगा।
और कोयला किसका रूप होता है? कार्बन का। अगला है वे पदार्थ जिन्हें खींचकर तार बनाया जा सकता है तन कहलाते हैं, सही बात है। निम्नलिखित में से कौन से एक तन पदार्थ नहीं है? कौन सा इसमें तन पदार्थ नहीं है? तो देखिए चांदी होगा ही, तांबा होगा ही, अल्युमिनियम होगा ही, और धातु कौन है? सल्फर, ये नहीं होगा। अगला है धातुएं सामान्यतः कठोर होती हैं, सही बात है। निम्नलिखित में से कौन सी धातु अपवाद है? तो देखिए सभी धातु क्या होता है? कठोर होता है, लेकिन उसका अपवाद भी है। कौन अपवाद है भाई? कुछ मुलायम भी होता है, जैसे लिथियम, सोडियम और पोटासियम क्या होता है? मुलायम होता है। तो यहाँ पे कौन आंसर हो जाएगा? सोडियम। अगला क्वेश्चन है धातुएं सामान्यतः कठोर होती हैं, ये तो करा ही दिए। अगला क्वेश्चन है धातुएं सामान्यतः ठोस होती है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु कमरे के तापमान पर तरल अवस्था में होती है? तो आप जानते ही हैं कौन होता है, पारा होता है। और नॉन मेटल में बोलेगा तो कौन होता है? ब्रोमीन होता है, जो द्रव अवस्था में पाया जाता है। अगला है धातुएं सामान्यतः तनु अम्लों के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। तो तनु अम्ल के साथ धातु जो होते हैं रिएक्शन करके क्या निकालते हैं? हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी धातु तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ प्रतिक्रिया नहीं करता है? कौन सा इसमें प्रतिक्रिया नहीं करता है? तो देखिए कॉपर जो होता है, याद रखिएगा, कॉपर जो होता है HCl के साथ रिएक्शन नहीं करता है, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ करेगा लेकिन ये HCl के साथ रिएक्शन नहीं करता है। कौन आंसर हो जाएगा आपका? चौथा ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। बाकी सब तो रिएक्शन करेगा ही। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन से ठंडे पानी के साथ अभिक्रिया करता है? देखिए लिथियम, सोडियम, पोटासियम जो होता है बहुत रिएक्टिव होता है और ये ठंडा पानी से भी रिएक्शन कर लेगा, ठीक है। तो कौन आंसर हो जाएगा? Sodium, option two. अगला क्वेश्चन है सामान्यतः धात्विक ऑक्साइड क्षारकीय होता है, सही बात है, तथा अधात्विक ऑक्साइड अम्लीय प्रकृति के होते हैं। पानी में से किस ऑक्साइड का घोल नीले लिटमस का रंग लाल कर देता है? नीले लिटमस का रंग लाल कर देता है, मतलब एसिड के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। तो एसिड जो होता है किसका ऑक्साइड होता है? नॉन मेटल का जो ऑक्साइड होता है वो एसिडिक होता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये सब क्या है? मेटल का ऑक्साइड है, और ये क्या है? नॉन मेटल का ऑक्साइड है, तो ये क्या होगा? एसिडिक होगा, और ये नीला लिटमस को क्या कर देगा? लाल रंग में बदल देगा। तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है विद्युत चालन तारों के रूप में तांबे का उपयोग करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा गुण जिम्मेदार नहीं है? विद्युत चालन जो होता है तारों में, ठीक है, जो तांबा के लिए बात कर रहा है, उसके लिए कौन सा इसमें गुण सही नहीं है? तो देखिए लचीलापन होता है, इसीलिए तो इलेक्ट्रिसिटी पास करता है। बिजली का अच्छा संवाहक होता है, बिजली पास होता है या ठोस होता है, ठीक है, लेकिन रंग से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। लोहा है उसे भी करंट पास करेगा, सिल्वर है उसे भी करंट पास करेगा, तो रंग से कोई लेना देना नहीं है।
अगला क्वेश्चन है, धातु विद्युत के अच्छे सुचालक होते हैं क्योंकि धातु जो होता है विद्युत के अच्छे सुचालक होते हैं क्योंकि उनमें क्या होता है, मुक्त इलेक्ट्रॉन होता है। अगला क्वेश्चन है, हमारी आवश्यकताओं के अनुसार धातुओं को अलग अलग आकार दिया जा सकता है, ठीक है, क्योंकि उनमें क्या होता है, तन्यता होता है, ठीक है, आघातवर्धक होते हैं, मतलब मैलिएबल होते हैं और डक्टाइल होते हैं, मतलब उनको तार में बदल सकते हैं आप, ठीक है, उनको शीट में बदल सकते हैं, इसी के कारण धातु जो होते हैं उसको अलग अलग आकार दिया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, सबसे पुराना धातु कौन है? तो सबसे जो पुराना धातु है वो कौन है? तांबा। तांबा सबसे पहले खोजा गया था। अगला क्वेश्चन है, उष्मा के सबसे कम चालक धातु है। उष्मा के सबसे कम चालक कौन है? लीड है। और कौन है? पारा। तो तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा अधातु है? ठीक है, तो क्या हो जाएगा? हीरा। हीरा किसका रूप होता है? कार्बन का। बाकी सब जो है धातु है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा प्राकृतिक संसाधन है? प्राकृतिक संसाधन की बात करेंगे तो वायु क्या है? प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है, मृदा जो है वो भी प्राकृतिक संसाधन है, खनिज भी है, इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक संसाधन की मात्रा सीमित नहीं है? किसकी मात्रा सीमित नहीं है? असीमित मात्रा में है, तो कौन है? वायु। वन सीमित मात्रा में है, ठीक है, खनिज भी सीमित मात्रा में है, गैस भी सीमित मात्रा में है, लेकिन वायु क्या है? असीमित मात्रा में है। अगला है, निम्न में किसका उपयोग तापीय शक्ति संयंत्रों में होता है? तापीय शक्ति में हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? कोयला का। कोयला से भाप इंजन भी चलता था पहले। अगला है, कोयले को जलाने पर कौन सी गैस बाहर निकलती है? कोयला को जलाएगा तो अगर पूरा उसको ऑक्सीजन मिलेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा, अगर पूरा ऑक्सीजन नहीं दीजिएगा, कम ऑक्सीजन की उपस्थिति में अगर जलेगा तो क्या निकलेगा? कार्बन मोनोऑक्साइड निकलेगा। अगला है, निम्न में कौन सा पेट्रोलियम के संगठक होते हैं? तो पेट्रोलियम के बहुत सारे संगठन है, पेट्रोल है, डीजल है, स्नेहक तेल है, ठीक है, मोबिल है, किरोसिन तेल है, ठीक है, सब चीज है। अगला है, निम्न में कौन सा जीवाश्म ईंधन है? जीवाश्म ईंधन किसको बोलते हैं? जो जीवाश्म से बने हैं, ठीक है, जंतु और पौधों के, जंतुओं के जो अवशेष है उनसे बने हैं। कौन है? कोयला है, पेट्रोलियम है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? दोनों सही हो जाएगा। अगला है, कोयला के कुछ मुख्य उत्पाद हैं। कोयला के क्या है? कोयला से बहुत सारा चीज बनता है, कोक बनता है। कोयला को गर्म कीजिएगा तो जो ठोस बचेगा उसको कोक बोलेंगे, जो गैस निकलेगा उसको कोयला गैस बोलेंगे, और जो पानी निकलेगा उसको कोलतार बोलेंगे। तो सभी आंसर हो जाएगा। अगला है, नेफ्थलीन गोलियों जिनका उपयोग पतंगों और अन्य कीटों को भगाने के लिए किया जाता है, निम्नलिखित में से किससे प्राप्त होती है? देखिए ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। नेफ्थलीन जो गोली बनता है वो किससे बनता है भाई? कोलतार से बनता है।
अगला क्वेश्चन है, प्रकृति से प्राप्त होने वाले विभिन्न पदार्थ प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं। सही बात है। निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक संसाधन नहीं है? तो देखिए प्लास्टिक जो है वो प्राकृतिक संसाधन नहीं है, मानव निर्मित है। पानी, खनिज और मिट्टी क्या प्राकृतिक संसाधन है। अगला है, वायु एक प्राकृतिक संसाधन है और मानवीय गतिविधियों से समाप्त नहीं हो सकता है। सही बात है। इसे अक्षय प्राकृतिक संसाधन बोलते हैं। अक्षय प्राकृतिक संसाधन मतलब जो समाप्त नहीं हो सकता है संसाधन। निम्नलिखित में से कौन सा एक अक्षय प्राकृतिक संसाधन है? तो देखिए कौन है भाई? तो सूरज की जो रोशनी है, वायु और सूरज का जो रोशनी होता है वो क्या होता है? अक्षय होता है, वो खत्म नहीं होगा। बाकी कोयला समाप्त हो जाएगा, पेट्रोलियम भी समाप्त हो जाएगा और खनिज भी समाप्त हो जाएगा। अगला है, कुछ उपयोगी उत्पाद प्राप्त करने के लिए उद्योगों में कोयले का प्रसंस्करण किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन कोयले से प्राप्त नहीं होता है? तो देखिए कोयला से कोक प्राप्त होगा, कोलतार प्राप्त होगा, कोयला गैस प्राप्त होगा, लेकिन सीएनजी कोयला से प्राप्त नहीं होता है। ये सीएनजी तो ऑलरेडी ये प्राकृतिक गैस का ही रूप होता है, उसको कंप्रेस कर दिया जाता है। और प्राकृतिक गैस क्या होता है? जमीन के अंदर होता है, अर्थ क्रस्ट में। ठीक है। अगला है, समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं? तो जो समाप्त हो जाएंगे उसका मात्रा क्या होगा? सीमित होगा। ठीक है, तो मात्रा में क्या होते हैं? सीमित होते हैं। अगला है, जीवाश्म ईंधन प्राप्त होता है। जीवाश्म ईंधन कहाँ से प्राप्त होता है भाई? तो जीवित जो होते हैं, जीव होते हैं, जंतु होते हैं, उनके मृत अवशेष से। अगला है, कोयला किसके अवशेष से बनता है? कोयला जो होता है किसके अवशेष से बनता है भाई? तो वो पौधा से। ठीक है, तो केवल वनस्पति से। अगला है, मृत वनस्पति के कार्बनीकरण से कौन सा पदार्थ बनता है? मृत वनस्पति से जो पेड़ पौधा होता है, ठीक है, उसका कार्बनीकरण मतलब वो सड़ता गलता है, ठीक है, किसमें बदल जाता है? कोयला में बदल जाता है। ठीक है, और कोयला से ये सब निकलता है। अगला है, नेफ्थलीन की गोली तारकोल से प्राप्त की जाती है और इनका उपयोग किया जाता है। तो नेफ्थलीन की गोली जो है उसका हम लोग यूज करते हैं।
पापा दो ये है।
तो देखिए नेफ्थलीन का हम लोग इस्तेमाल करते हैं कीट को भगाने के लिए, और कीट को हम लोग क्या बोलते हैं? मोथ रिपेलेंट। ठीक है, मोथ रिपेलेंट बोलते हैं हम लोग कीट को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पेट्रोलियम का घटक नहीं है? तो पेट्रोलियम का घटक कौन सा नहीं है? तो देखिए पेट्रोलियम से क्या निकलेगा? पैराफिन मोम भी निकलता है, चिकनाई वाला तेल भी निकलता है, पेट्रोल भी निकलता है, लेकिन कोक नहीं निकलता है। ठीक है, कोक जो होता है कोयला से बनता है। अगला है, पेट्रोलियम का निर्माण किन जीवों से होता है? तो पेट्रोलियम का निर्माण जो है समुद्र में जो भी जंतु होते हैं, ठीक है, उनके दब जाने से होता है, बहुत समय लगता है। ठीक है, अधिक दाब अधिक ताप पर क्या होता है, उनका अवशेष जो बचता है वो विघटित होता है और वो धीरे धीरे किसमें, पेट्रोलियम में बदल जाता है। ठीक है, तो कौन होता है? समुद्र में रहने वाले।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। पाइप के माध्यम से प्राकृतिक गैस का परिवहन करना मुश्किल होगा, गलत बात है। प्राकृतिक गैस को पाइप द्वारा आप आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा सकते हैं। अगला है, प्राकृतिक गैस का नुकसान यह है कि इसका उपयोग सीधे घरों में जलाने के लिए नहीं किया जा सकता है, ये भी बात गलत है, किया जा सकता है। अगला है, प्राकृतिक गैस को संपीड़ित प्राकृतिक गैस के रूप में उच्च दाब में संग्रहित किया जा सकता है, सही बात है। प्राकृतिक गैस को आप कंप्रेस करके रख सकते हैं, ठीक है, और उसी को बोलते हैं कंप्रेस नेचुरल गैस। अगला है, प्राकृतिक गैस का उपयोग बिजली उत्पादन के लिए नहीं किया जा सकता है, ठीक है, ये भी बात गलत है। प्राकृतिक गैस का उपयोग हम लोग बिजली उत्पादन के लिए भी कर सकते हैं। इसमें सही कथन चुना था तो तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। अगला है ईंधन से रिलेटेड क्वेश्चन, बरौनी तेल शोधक कारखाना का निर्माण किस वर्ष किया गया था? तो बरौनी आप जानते हैं बिहार में है, ठीक है, और यहाँ पे तेल शोधक कारखाना है, और यह कब बना था तो इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है, यह बना था उन्नीस सौ चौंसठ में, ठीक है, तो ये सब ध्यान रखना कहाँ बना था, उतना डेट उट नहीं पूछेगा। अगला है, पेट्रोलियम का परिष्करण किस विधि द्वारा किया जाता है? तो प्रभाजी अवशासन द्वारा, आसवन द्वारा, प्रभाजी आसवन मतलब इसी को इंग्लिश में बोलेंगे फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, उसके द्वारा हम लोग पेट्रोलियम को क्या करते हैं, पेट्रोलियम का जो अलग अलग पदार्थ होता है, जो भी घटक होता है उसको अलग करते हैं, जैसे पेट्रोल, डीजल, मोबिल, ठीक है। अगला है, कोलतार किसका उत्पाद होता है? तो कोलतार किससे बनता है भाई? तो कोयला से बनता है। अगला है, भौतिक अवस्था के आधार पर ईंधन को कितने भागों में बांटा गया है? तो भौतिक आधार के पर हम लोग बांटे हैं कितना भाग में, तीन भाग में, एक द्रव होता है, एक ठोस होता है और एक गैस होता है, ठीक है, तो कौन हो जाएगा, तीन भाग हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दहन और ज्वाला से निम्न में कौन ईंधन बिना ज्वाला की जलती है? तो बिना ज्वाला के कौन जलता है भाई? तो वो हो जाएगा कोयला, कोयला में कोई ज्वाला नहीं होता है, ठीक है, ज्वाला उसी में होगा जिसमें गैस निकलेगा। दहन की क्रिया के लिए निम्नांकित कौन सा शर्त आवश्यक है? ठीक है, दहन के लिए क्या होना चाहिए? तो वायु की उपस्थिति होना चाहिए, सही बात है। पदार्थ के ज्वलन ताप की प्राप्ति होना चाहिए, सही बात है। दहनशील पदार्थ की उपस्थिति होना चाहिए, ये नहीं रहेगा तो आग कैसे लगेगा? तो इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन है, कोई पदार्थ जलना प्रारंभ करती है कब? जब उसको ज्वलन ताप के बराबर हो जाता है तब, ठीक है, तो ज्वलन ताप पर। अगला क्वेश्चन है, बंद कमरे में सो रहे व्यक्तियों की मृत्यु किस गैस से हो जाती है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड से हो जाती है, क्योंकि उस समय ऑक्सीजन कम मिलता है, इसीलिए उस समय कार्बन डाइऑक्साइड की जगह पर कार्बन मोनोऑक्साइड निकलने लगता है। अगला क्वेश्चन है, पेट्रोल जैसे ज्वलनशील पदार्थ में लगी आग को बुझाने के लिए किस प्रकार की अग्निशामक का इस्तेमाल होता है? तो अगर पेट्रोल में आग लगेगा तो वहाँ पे पानी तो काम आएगा नहीं, ठीक है, तो उसको हम लोग किससे बुझाते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड गैस से।
अगला है, मोमबत्ती की ज्वाला में मध्य भाग का रंग कैसा होता है? तो देखिए ऊपर वाला भाग का होता है ब्लू होता है, बीच वाला भाग का होता है पीला होता है मतलब येलो होता है, और नीचे वाला भाग जो होता है सबसे नीचे वाला, सबसे अंदर वाला क्या होता है, काला होता है, ठीक है। तो बीच वाला जो भाग होता है कैसा होता है, पीला होता है। अगला है, ईंधन का ऊष्मीय मान की इकाई क्या है? तो ऊष्मीय मान जो होता है ईंधन का, उसका इकाई क्या होता है भाई? तो किलो जूल पर केजी। अगला है, निम्न में से किसका ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है? तो सबसे अधिक किसका होगा? हाइड्रोजन का। अगला है, वह पदार्थ जो ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके ऊष्मा देता है दहनशील पदार्थ कहलाता है, ठीक है। जो जलेगा उसको क्या बोलेंगे? दहनशील पदार्थ बोलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक ज्वलनशील पदार्थ है? ज्वलनशील पदार्थ जो जल्दी आग लग जाए जिसमें, तो कौन होगा? लोहे की कील में लगेगा नहीं, कांच में नहीं लगेगा, पत्थर के टुकड़े में नहीं लगेगा, तो कौन हो जाएगा? लकड़ी। अगला है, निम्नलिखित में से किसका ऊष्मीय मान सबसे अधिक होगा? इस सब में बात करेंगे तो सबसे अधिक किसमें हो जाएगा? बोलिए, एलपीजी गैस में हो जाएगा। अगला है, इनमें से किस संयोजन को वायु में जलाने पर मैग्नीशियम रिबन उत्पन्न होता है? तो देखिए मैग्नीशियम रिबन को जलाइएगा तो क्या बनेगा? मैग्नीशियम को जलाइएगा ऑक्सीजन की उपस्थिति में तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनेगा, ठीक है। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनेगा, फिर उष्मा निकलेगा और क्या निकलेगा? प्रकाश निकलेगा। तो तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ज्वलनशील पदार्थ नहीं है, कौन नहीं जल पाएगा? तो देखिए पुआल जलिए जाएगा, कपूर भी जलता है, अल्कोहल भी जलता है, कांच नहीं जलता है। अगला है वह पदार्थ जो ज्वाला से नहीं जलता है, जिसमें ज्वाला नहीं होता है, तो कौन होगा? देखिए एलपीजी में ज्वाला होगा ही, कपूर में भी होगा, सूखी घास में भी होगा, लकड़ी का जो कोयला होता है उसमें ज्वाला नहीं होगा। अगला है, जलती हुई मोमबत्ती के ऊपर उल्टा गिलास रखने पर कुछ देर बाद लौ बुझ जाती है, इसका कारण निम्नलिखित में से किस गैस की उपलब्धता है, अनु अनुपलब्धता है, मतलब कौन उपलब्ध नहीं है, ठीक है। तो अगर मोमबत्ती को जला रहे हैं और आप गिलास रख दीजिएगा तो उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा और क्या होगा, बुझ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी व्यक्ति के कपड़ों में आग लग जाए तो आग बुझाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? किसी व्यक्ति के कपड़ों में अगर आग लग जाता है तो क्या कीजिए, उसको कंबल से ढक दीजिए, ठीक है। तो कंबल से ढक दीजिएगा तो उसको ऑक्सीजन मिलेगा नहीं, और ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो आग क्या होगा, बुझ जाएगा, ठीक है। तो जितना मोटा से मोटा कपड़ा हो सके जो जल्दी नहीं जले उसे क्या कीजिए, उसे ढक दीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का ज्वलन तापमान सबसे अधिक होना अपेक्षित है? इसमें सबसे अधिक ज्वलन ताप किसका होगा भाई? तो सबसे अधिक जो ज्वलन ताप है, ठीक है, देखिए सबसे जल्दी कौन जलेगा? तो सबसे जल्दी जलेगा आपका ए, पेट्रोल है, अल्कोहल है, ये सब का ताप क्या है, बहुत कम है, लेकिन कोयला क्या होगा, लेट से जलेगा, तो इसका जो ज्वलन ताप है क्या है, अधिक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ज्वलनशील पदार्थों के बारे में सही कथन चुनना है, ठीक है। ज्वलनशील पदार्थ के बारे में सही कथन आपको बताना है।
तो जिसका कम ज्वलन ताप होगा वो आसानी से आग पकड़ लेगा, ये तो गलत है, ठीक है, इसमें बोला है नहीं पकड़ेगा। उच्च ज्वलन तापमान और आसानी से आग पकड़ लेगा, गलत बात है। कम ज्वलन ताप और आसानी से आग पकड़ लेगा, सही बात है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन करें। जंगल में आग आमतौर पर निम्न कारणों से लगती है। आग कैसे लगता है? मनुष्य के लापरवाही से, सही बात है। सूरज की गर्मी से, ठीक है। तो जंगल में जो आग आमतौर पर लगता है वो सूरज की गर्मी से लगता है और कभी-कभी मनुष्य की लापरवाही से भी लग जाता है। तो सूरज के गर्मी से क्या होगा? पत्ता गर्म होगा, पत्ता गर्म होगा, उसको जब ज्वलन ताप मिल जाएगा तो अपने आप वो जल जाएगा, ठीक है। अगला है, ईंधन का ऊष्मीय मान किस इकाई में व्यक्त किया जाता है? आपको बता चुके हैं, किलो जूल प्रति किलो जूल प्रति ग्राम, प्रति किलोग्राम, ठीक है, किलो जूल प्रति किलोग्राम। चौथा ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, किलो जूल प्रति किलोग्राम। अगला क्वेश्चन है, गांव में लोग लकड़ी का उपयोग ईंधन के रूप में करते हैं क्योंकि, ठीक है, इसे एक आदर्श ईंधन माना जाता है, नहीं। इसकी आसान उपलब्धता और कम लागत के कारण, सही बात है। यह पर्यावरण के अनुकूल है, नहीं। यह आसानी से आग पकड़ लेता है, हाँ, ये भी बात क्या है, सही है। तो आसानी से आग तो पकड़ ही लेगा, लेकिन उसे ए, सही आंसर क्या होगा, ये जो होता है थोड़ा आसानी से उपलब्ध हो जाता है, ठीक है। तो लोग देखता है जी जो जल्दी हमको जलावन मिल जाए, ठीक है, और खर्चा भी नहीं लगे, क्या कि गांव में समझते हैं, गांव में अगर आप रहे होंगे तो देखे होंगे, ठीक है, ज़िंदगी वहाँ का कुछ और होता है ना। सबको गैस चूल्हा मतलब बारह सौ का एक हज़ार का कोई भरवा नहीं पाता है, तो बहुत सारे लोग जो है आज भी जलावन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से किसे सबसे स्वच्छ ईंधन माना जाता है? तो इन चारों में अगर बात कीजिएगा तो सबसे स्वच्छ ईंधन क्या होगा? हाइड्रोजन गैस होगा, क्योंकि इसमें क्या होगा, प्रदूषण बहुत कम होगा। अगला है, निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन करना है, ठीक है। एक अच्छा ईंधन वह है जो आसानी से उपलब्ध हो, अधिक मात्रा में उष्मा पैदा करता है, अपने पीछे कई अपशिष्ट पदार्थ छोड़ जाता है, मध्यम दर पर हवा में आसानी से जल जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे गलत चुनना था, तो आसानी से उपलब्ध हो जाए, सही बात है। अधिक मात्रा में उष्मा पैदा करता है, सही बात है। मध्यम दर पर हवा में आसानी से जल जाता है, सही बात है। लेकिन अपने पीछे अपशिष्ट पदार्थ नहीं छोड़े कोई, ठीक है। कोई ईंधन अगर अपशिष्ट पदार्थ छोड़ता है, जलने के बाद कुछ रह जाता है, तो वो अच्छा ईंधन नहीं माना जाता है। तो गलत ऑप्शन चुना था तो तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, श्याम चूल्हे पर आलू की सब्जी बना रहा था, उसे यह देखकर आश्चर्य हुआ कि तांबे का पात्र बाहर से काला पड़ रहा है, ठीक है।
जब खाना पकाइएगा, तांबा का अगर रहेगा बर्तन तो क्या होगा, काला हो जाएगा धुआं के कारण। इसका कारण यह हो सकता है कि ईंधन का उचित दहन, ईंधन का उचित दहन नहीं हो रहा है।
नहीं निकला है।
आलू की सब्जी का ठीक से ना पकना, ये भी गलत बात है। ईंधन का अनुचित दहन, ईंधन जो है सही तरीके से नहीं जल रहा है, मतलब उसको पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, ठीक है, या ईंधन में वो क्षमता नहीं है जलने का, ठीक है, इसीलिए उस पर क्या हो जा रहा है, काला हो जा रहा है। अगला है, वह न्यूनतम तापमान जिस पर कोई पदार्थ जलना प्रारंभ करता है उस पदार्थ को क्या बोलते हैं, ज्वलन ताप बोलते हैं। ज्वलन ताप पे कोई पदार्थ जलने लगता है। अगला है, कौन सा पदार्थ कमरे के तापमान पर ही जल उठता है? तो कमरे के तापमान पर कौन जल उठेगा भाई? लाल फास्फोरस, लाल नहीं, सफ़ेद फास्फोरस। तो सफ़ेद फास्फोरस जो होता है बहुत ही रिएक्टिव होता है, ठीक है, ये अपने आप जलने लगेगा। और लाल फास्फोरस जो होता है, जो माचिस में इस्तेमाल होता है, उसको थोड़ा रगड़ेगा तब जाके जलेगा। अगला क्वेश्चन है, घरेलू और औद्योगिक उपयोगों से संबंधित ऊष्मा ऊर्जा के प्रमुख स्रोत क्या कहलाते हैं? ठीक है, घरेलू और औद्योगिक उपयोगों से संबंधित ऊष्मा ऊर्जा के प्रमुख स्रोत जो होते हैं क्या कहलाते हैं? ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ईंधन बोलेंगे। ठीक है, तो घरेलू और औद्योगिक उपयोग में जो ऊष्मा का हम लोग स्रोत मानते हैं वो कौन होता है, ईंधन होता है। अगला है, निम्न में कौन से स्वतः दहन का उदाहरण अपने आप कौन जल जाता है भाई? तो लकड़ी नहीं जलेगा, ठीक है, मोमबत्ती नहीं जलेगा, अपने आप कौन जलेगा, फास्फोरस। अगला है, माचिस की तिल्ली में क्या लगाया जाता है? तो माचिस की तिल्ली में पोटा कौन लगता है भाई, लाल फास्फोरस। ठीक है, और ये क्वेश्चन आपका पूछा भी गया था, ठीक है, प्राइमरी वाला में। अगला क्वेश्चन है, विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव क्या क्या होते हैं? पानी में नमक घोलने से वह विद्युत का क्या हो जाता है, सुचालक हो जाता है। तो यहाँ पे जो हम लोग बात कर रहे हैं केमिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन को हम लोग देख रहे हैं, इसको आप अगर कर लीजिएगा और अच्छा लगेगा तो अगले वाला में मतलब कल आपका फिजिक्स का बना देंगे, फिर बायोलॉजी का बना देंगे। ठीक है, ये class 8 का है, उसी तरह क्लास 7 का और 6 का भी बना देंगे। ठीक है, एक एक वीडियो में आपको कंप्लीट हो जाएगा। अगला है, एलईडी बल्ब के साथ दो तार जुड़े होते हैं, उसे हम किस नाम से जानते हैं?
हो गया।
उसको हम लोग लीड्स बोलते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव के समान अनुप्रयोगों में से एक है? ठीक है, तो विद्युत धारा में हम लोग किसका उपयोग करते हैं, उससे क्या क्या फायदा होता है? तो देखिए, उसे विद्युत लेपन बनता है, मतलब किसी धातु पर हम लोग लेप लगाते हैं दूसरे धातु का। ठीक है, तो ये सब तो होता नहीं, हीटर का कोनो मतलब नहीं है, विद्युत मोटर का कोई मतलब नहीं। हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, विद्युत लेपन का। विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का एक उदाहरण है। अगला है, आसुत जल लवणों से मुक्त होते हैं, इसलिए क्या होते हैं, ये कुचालक होते हैं, मतलब हीन चालक होते हैं। ठीक है, कुचालक नहीं बोलेंगे यहाँ पे, हीन चालक बोलेंगे।
अगला है, किसी चालक विलयन से विद्युत प्रभाव होने पर कैसी अभिक्रिया होती है? तो किसी चालक से अगर विलयन, मतलब किसी विलयन से, ठीक है, अगर चालक पास हो रहा है तो उसे क्या होगा? रासायनिक परिवर्तन होगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में किस पर क्रोमियम की लेपन की जाती है? तो हम लोग क्रोमियम का जो लेपन होता है किस पे करते हैं? पहिया जो होता है, साइकिल वाइकल का जो पहिया होता है उसका रिम में करते हैं, ठीक है, नल उल में लगाते हैं, गैस के बर्नर पे लगाते हैं, सभी पे। अगला है, विद्युत धारा किस पदार्थ पर किसी वांछित धातु की निपेक्षित निक्षेपित करने की प्रक्रिया कहलाती है? ठीक है, तो किसी धातु पर दूसरे धातु का जो लेप लगाते हैं उस प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं? विद्युत लेपन, ठीक है।
पापा हो गया।
अगला क्वेश्चन है, विद्युत धारा से उत्पन्न हो सकती है। विद्युत धारा से क्या उत्पन्न हो सकती है? विद्युत धारा से ताप प्रभाव होगा, केवल रासायनिक प्रभाव नहीं, केवल चुंबकीय प्रभाव, रासायनिक ताप और चुंबकीय प्रभाव तीन होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बूझो और पहेली ने चित्र 14.1 में दिखाए अनुसार समान बल्ब और सेल, ठीक है, एगो ए विलियन में लगाता है, एगो बी विलियन में लगाता है, ठीक है। उन्होंने पाया कि सेटअप ए का बल्ब सेटअप बी की तुलना में अधिक चमकीला है। आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं? ठीक है, ए का जो बल्ब है अधिक चमकीला है। सेटअप ए में परिपथ के माध्यम से उच्च धारा प्रभावित हो रही है, सेटअप बी में परिपथ के माध्यम से उच्च धारा प्रभावित हो रही है। दोनों परिपथ में समान, दोनों सेटअप में परिपथ के माध्यम से बहने वाली धारा की तुलना इस तरीके से नहीं की जाए। अब जिसमें अधिक जलेगा उसमें क्या होगा, अधिक करंट जा रहा है, ठीक है, तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बूझो के चाचा ने अपने गांव के पास एक इलेक्ट्रोप्लेटिंग फैक्ट्री स्थापित की, मतलब एक धातु से दूसरा धातु के ऊपर परत चढ़ाने वाला फैक्ट्री। उसे फैक्ट्री के कचरे का निस्तारण कैसे करना चाहिए? ठीक है, अब उसको कचरा को कहाँ फेंकना भाई? पास की नदी में नहीं, पास के तालाब में नहीं, पास के मकई के खेत में नहीं, स्थानीय प्राधिकरण के निपटान दिशा निर्देशों के अनुसार जो नियम कानून बनाया गया है उसके अनुसार करना है। अगला है, जब किसी चालक विलयन में विद्युत धारा प्रभावित की जाती है तो विलयन का रंग बदल जाता है, ठीक है। जब विलयन में हम लोग, ठीक है, विद्युत को पास कराएंगे तो विलयन का कलर जो है क्या होगा, बदल जाएगा। यह क्या इंगित करता है? तो रासायनिक प्रभाव, धारा का रासायनिक प्रभाव। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा विलयन विद्युत का संचालन नहीं करता है? तो देखिए, नींबू का रस एसिड है, करेगा ही, तो जितना भी एसिड होता है बेस होता है और सॉल्ट होता है, क्षार लवण और अम्ल जो होगा उसका विलयन जो होगा विद्युत पास कराएगा, नल का पानी कराएगा, सिरका कराएगा, वनस्पति तेल नहीं कराएगा, या आसुत जल मतलब प्योर जो वाटर होगा उससे भी करंट पास नहीं करेगा।
अगला है वस्तुओं को चमकीला दिखाने के लिए इलेक्ट्रोप्लेटिंग में निम्नलिखित में से किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो चमकीला दिखाने के लिए वस्तुओं को हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? क्रोमियम का, ठीक है। निम्नलिखित में तो कौन सा विलयन चित्र बल्ब को चमक नहीं देगा? कौन सा विलयन चमक नहीं देगा? चमक नहीं देगा मतलब करंट पास नहीं करेगा। तो सोडियम क्लोराइड क्या लवण है, इसे करंट पास करेगा। कॉपर सल्फेट लवण है, इसे भी करंट पास करेगा। सिल्वर नाइट्रेट इसे भी करंट पास करेगा, ठीक है। और चीनी का घोल लीजिएगा तो इसे करंट पास नहीं करेगा, तो इसे कोई बल्ब नहीं जलेगा। अगला है विद्युत धारा किसी पदार्थ पर वांछित धातु की परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? तो एक धातु का लेप दूसरे पर चढ़ा रहे उसको हम लोग क्या बोलते हैं? विद्युत लेपन बोलते हैं। अगला है विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो विद्युत धारा का जो एसआई मात्रक होता है वो क्या होता है? एम्पियर होता है। अगला है पोटासियम का नामकरण एवं इसकी खोज किसने की? तो पोटासियम का जो नामकरण है किसने दिया था? तो पोटासियम का नामकरण दिया था, ठीक है, हम्फ्री डेवी ने। अगला क्वेश्चन है कौन सी धातु विद्युत का चालन करती है? तो देखिए तांबा करेगा, अल्युमिनियम करेगा, तो दोनों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है विद्युत चालन करने वाले अधिकांश द्रव किसके विलयन होते हैं? तो आपको बता चुके हैं जो भी चालन करते हैं वो किसके द्रव होते हैं। अगर द्रव के बारे में बात करेंगे तो अम्ल के होते हैं या क्षार के होते हैं या लवण के होते हैं। तो सभी आंसर क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा।
पापा ये पेंसिल
तो दोस्तों आशा करते हैं यह आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा और इससे आपका एक बेस भी हो जाएगा और सारे क्वेश्चन जो भी पूछे जाएंगे उसका आइडिया भी हो जाएगा। अगर आप वीडियो को नहीं देखें किस तरह के क्वेश्चन साइंस में पूछे गए तो उसको देख लीजिए। तो आपको 25 में अगर साइंस में 25 में आपको 24 और 23, 23 24 लाना है तो मेरा जो गाइडेंस है उसको फॉलो कीजिए और कोशिश कीजिए नाइन टेंथ का भी साइंस कर ले, अगर नहीं होता है तो एट तक तो कन्फर्म कर लीजिए, ठीक है, इतना कर लीजिए, एट से मतलब सिक्स टू एट कर लीजिए और फिर समय मिले तो नाइन टेन भी कर लीजिए, उसको भी हम करा देंगे। अगर आप इस वीडियो को देखिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा तो, तो हमको भी लगना चाहिए हाँ आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं और आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा हो रहा है। दोस्तों आशा करते हैं यह काफ़ी आपको लाभ पहुंचाएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, कमेंट कीजिएगा ज़रूर ये कैसा लगा आपको, और अगले वीडियो में हम आपको बनाएंगे ये केमिस्ट्री का हो गया, फिजिक्स का, तो class 8 का फिजिक्स हम लोग करेंगे।
पापा था कुछ नहीं लग दो।